नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Kunal technical solution में। तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करता हूं कि आप जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। दोस्तों आज जो है हमारे पास एक लैपटॉप आया है जिसका मॉडल नंबर है डेल पैंतीस बयालीस, डेल इंस्पिरॉन पैंतीस बयालीस का ये लैपटॉप है। इसके अंदर दोस्तों एक एरर हमें देखने को मिलती है। एरर मैं आपको बता देता हूँ कि इसके अंदर क्या आ रही है। एरर जो दोस्तों आ रही है, internal hard disk drive not found, to resolve this issue try to reset the drive, no bootable devices, strike F one to retry boot, F two enter setup menu, F five enter P S A. ठीक है दोस्तों, तो कुछ इस तरीके की काफ़ी बड़ी सी एरर हमें जो है देखने को मिल रही है इसके अंदर में। बट दोस्तों इस एरर को हटाना बहुत ही ज़्यादा ईजी है। मतलब मैं आपको सिर्फ दो तीन स्टेप बताऊंगा और आपकी जो ये एरर है आपके लैपटॉप से हट जाएगी। मतलब ये तो मेरे डेल पैंतीस बयालीस वाले लैपटॉप के अंदर में ये वाली दिक्कत आई है। अगर आपके कोई भी दूसरे लैपटॉप में ये वाली दिक्कत आ रही है तो इसको हटाने का जो, इस एरर को हटाने का जो स्टेप होने वाला है वो बिल्कुल सेम रहने वाला है। मतलब अगर आपको कोई एचपी के लैपटॉप में ये वाली दिक्कत आ रही है, डेल के लैपटॉप में कोई दिक्कत आ रही है, लेनोवो के लैपटॉप में कोई दिक्कत आ रही है, या डेल की किसी भी सीरीज वाले लैपटॉप में ये वाली दिक्कत आ रही है, तो आप जो है ये वाला स्टेप फॉलो करके अपनी जो है ये वाली एरर को आप हटा सकते हैं। तो अभी जो है दोस्तों आपको अपने लैपटॉप स्क्रीन की तरफ लेकर चलूंगा। हाँ दोस्तों, मेरे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जो है एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आपके एक लाइक और सब्सक्राइब से जो है मुझे बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए इस तरीके की इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाने के लिए। और दोस्तों हमारे चैनल पे जो है laptop, computer, LCD, LED repairing, computer, laptop secret and tricks related videos भी आती रहती है, तो चैनल पे जाके आप जो है बाकी की वीडियोस देख सकते हैं। और ये जो है मेरा Instagram का लिंक है, Instagram पे जाके आप जो है मुझे फॉलो कर सकते हैं। अगर आपको किसी भी तरीके की इस तरीके की लैपटॉप की एरर आती है और वो आपको जो है परेशान कर रही है एरर, तो उसका जो है आप मुझे Instagram पे मैसेज करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको कोई मदरबोर्ड रिपेयर कराना हो तो वो भी जो है आप उसकी जानकारी मुझसे जो है वहाँ पे ले सकते हैं। तो फटाफट से जाके जो है मुझे Instagram पे आप जो है फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो दोस्तों फटाफट से चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन की तरफ और देखते हैं इस एरर को हम जो है किस तरीके से सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं मैं ले आया हूं आपको अपने लैपटॉप स्क्रीन की तरफ। तो अभी जो है मैंने आपको एरर जो है पढ़ के बताई थी कि हमें इस लैपटॉप में क्या एरर देखने को मिल रही है, और ये डेल पैंतीस बयालीस का लैपटॉप है। तो मैं शॉर्ट फॉर्म में आपको बता देता हूँ, internal hard disk drive not found करके इसके अंदर जो है एरर आ रही है। तो अब हम इसको किस तरीके से हटाएंगे तो अभी जो है मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आपको एरर दिखा देता हूँ कि एरर हमें किस प्रकार से इसमें देखने के लिए मिलती है। तो यहाँ पे आपको दिख पा रहा होगा, यहाँ पे जो है पावर बटन लगा हुआ है। तो पावर बटन से जो है मैं इस लैपटॉप को एक बारी जो है बंद कर देता हूँ। ठीक है, इसको दबा के रखना है तो आपका लैपटॉप जो है बंद हो जाएगा।
एक दो सेकंड के लिए रुकना है और एक दो सेकंड रुकने के बाद में आपको जो है इस बटन को दोबारा से प्रेस कर देना है और ये बटन प्रेस करते ही हमारा लैपटॉप जो है वो ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो अभी जो है हमारा लैपटॉप ऑन हो रहा है और आपको दिखेगा कि ये एरर जो है हमें कब लैपटॉप में देखने के लिए मिलती है, ठीक है। तो अभी जो है हमारा लैपटॉप ऑन होने वाला है। तो लैपटॉप ऑन हो गया है और आप देख सकते हैं ऑन होते ही लैपटॉप में जो है हमारे को ये वाली एरर देखने के लिए मिलती है, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको जो है इस एरर को कैसे हटाना होगा, ठीक है। सबसे पहले दोबारा से जो है मैं इसको पावर बटन से जो है लैपटॉप को बंद कर देता हूँ। तो लैपटॉप को जो है मैंने पावर बटन से जो है बंद कर दी है, दबा के रखा है पावर बटन को, और ये जो लैपटॉप है वो हमारा बंद हो गया है। अब दोबारा से एक दो सेकंड के लिए रुकना है और दोबारा से जो है हमें इस लैपटॉप को ऑन करना होगा। तो लैपटॉप का जो है पावर बटन मैंने दबा दिया है और इसके बाद जो है आपको F2 की की को प्रेस करते रहना है। जब तक हमारे लैपटॉप की एल, मतलब जो है स्क्रीन नहीं ऑन हो जाती तब तक जो है हमें F2 की की को प्रेस करते रहना है। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से मैं F2 की की को दबा रहा हूँ और जैसे ही F2 की की से आप जो है बायोस में पहुँच जाएँ तो F2 की की को दबाना आपको बंद कर देना है। तो देख सकते हैं F2 की की को दबाने के बाद हम जो है बायोस सेक्शन में आ गए हैं। तो इसके बाद जो है आपको राइट एरो वाली की जो आपको दिख रही है इसको दबाते हुए आपको आना होगा। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा मेन, एडवांस, सिक्योरिटी, बूट और एग्जिट। तो आपको बूट में आना होगा। बूट में आने के बाद में आपको यहाँ पे दो ऑप्शन दिख रहे होंगे, एक दिख रहा होगा बूट लिस्ट ऑप्शन और एक दिख रहा होगा लोड लेगेसी ऑप्शन रोम करके, ठीक है। तो अब आपको क्या करना होगा, सबसे पहले ये जो नीचे एरो वाली जो की है इसको दबाते हुए आपको आना होगा बूट लिस्ट ऑप्शन में। तो बूट लिस्ट ऑप्शन में मैं आ गया हूँ। आप देख पा रहे होंगे ये जो बूट लिस्ट ऑप्शन है इसके पास में जो है UEFI जो है सिलेक्टेड है इस समय पे। तो हम जो है एंटर का एंटर की जो है की दबाएंगे और यहाँ पे हमें दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, UEFI और लेगेसी। तो ऊपर एरो वाली की को दबाते हुए हमें लेगेसी को सिलेक्ट करना है और इस पे जो है एंटर की की हमें जो है प्रेस कर देनी है। तो एंटर पे प्रेस करने पे आपको जो है यहाँ पे अब लेगेसी ऑप्शन दिखने लग गया होगा, ठीक है। तो जैसे ही आपने देखा यहाँ पे लेगेसी ऑप्शन को जैसे ही मैंने सिलेक्ट किया तो यहाँ पे जो आपका लोड लेगेसी ऑप्शन रोम था वो जो है डिसेबल था पहले, और वो जो है अपने आप यहाँ पे इनेबल हो गया है। अगर आपका लेगेसी यहाँ पे सिलेक्ट होने के बाद में अगर ये जो है लोड लेगेसी ऑप्शन रोम अगर डिसेबल दिखा रहा है तो यहाँ पे जाके आपको जो है नीचे एरो वाली की को दबाते हुए एंटर करके आपको जो है इसको यहाँ से इनेबल कर लेना है। आपको दो ऑप्शन दिखेंगे, डिसेबल और इनेबल, तो आपको जो है इनेबल इसको कर लेना है। वैसे तो ये अपना भी जैसे ही आप लेगेसी सिलेक्ट करेंगे UEFI से तो ये अपना भी इनेबल हो जाएगा। इनकेस नहीं होता तो मैनुअली जाके आप जो है इसको इनेबल कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद आप नीचे देख रहे होंगे ऑप्शन दिख रहा है F10 सेव, ठीक है। तो F10 की की को हमें यहाँ से जो है प्रेस करना होगा। तो आपसे ये पूछेगा save and reset, save configuration and reset, तो येस या नो। तो इस समय ये येस पे सिलेक्टेड है, तो आपको जो है यहाँ से इसको एंटर पे क्लिक कर देना है, ठीक है। इसके बाद जो है हमारा हमारा जो लैपटॉप है वो रीस्टार्ट होगा। तो रीस्टार्ट होने के बाद हम देखते हैं कि जो एरर हमें देखने के लिए मिलती है वही मिल रही है या फिर हमारी जो एरर आ रही थी वो हट गई है। तो अभी जो है हमारा लैपटॉप ऑन होने वाला है, लैपटॉप ऑन हो गया है। तो दोस्तों देख सकते हैं हमें जो वो वाली एरर आ रही थी अब वो बहुत ही आसानी से जा चुकी है। अब हमें जो है वो वाली एरर देखने को नहीं मिलती है। फिर भी मैं एक बारी हम पूरी तरीके से आपको हंड्रेड परसेंट श्योर होकर वीडियो बनाते हैं, इसलिए मैं एक बारी क्या करूँगा, यहाँ से जो है मैं इसको एक बारी जो है रीस्टार्ट दोबारा से कर देता हूँ, ताकि आपको पता रहे कि अगर हमने जो लैपटॉप को एक बारी दोबारा से रीस्टार्ट किया तो क्या हमारे को वो वाली एरर दोबारा देखने के लिए तो नहीं मिल रही है। तो हमारा लैपटॉप जो है वो रीस्टार्ट हो गया है और दोबारा से देखते हैं लैपटॉप ऑन होते ही क्या हमें वो एरर देखने के लिए मिलती है या हैंड जो है हमेशा के लिए वो छूमंतर हो गई है इस स्टेप से। तो हमारा लैपटॉप ऑन हो गया है। तो दोस्तों देख सकते हैं हमारी जो वाली एरर आ रही थी अब वो जो है जा चुकी है। तो दोस्तों आपने देखा सिर्फ एक सेटिंग करते ही हमारी जो इतनी बड़ी सी एरर आ रही थी वो जो है बहुत ही आसानी से अब हट चुकी है। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा और इस वीडियो को दोस्तों लाइक जरूर से कीजिएगा, क्योंकि लाइक करने से जो है मुझे बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है आप सबके लिए ऐसी वीडियोस बनाने के लिए। और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो दोस्तों अभी जैसा कि आपने देखा हमें जो है इस वाले लैपटॉप में एक एरर देखने के लिए मिल रही थी, internal hard disk drive not found करके। तो दोस्तों हमने सिर्फ एक सेटिंग की और इससे जो है हमारी जो एरर आ रही थी हमारे डेल लैपटॉप पैंतीस बयालीस वाले लैपटॉप में वो जो है बहुत ही आसानी से जा चुकी है। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और दोस्तों हमारे चैनल पे जो है laptop computer LCD LED repairing computer laptop signet and tricks related videos आती रहती है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को जो है एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए।